Fail mazi क्या है, इसकी कितने किस्में हैं, mazi mutlaq kise kahte hai, mazi qareeb, mazi baeed और माजी इस्तिमरारी क्या है, mazi tamannai kise kahte hai और mazi shakiyah kya hai। तो अस्सलाम वालेकुम, स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए लेटेस्ट और धमाकेदार वीडियो में। और शुरू में जितना भी मैं हल्के अंदाज़ों में टॉपिक आप लोगों को बताई, उन सभी टॉपिक को हम लोग आज के इस वीडियो में एक एक कर कर बहुत ही अच्छे तरीके से समझेंगे, ठीक है। और ये जो टॉपिक है urdu Grammar का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जिससे रिलेटेड क्वेश्चन आप लोग के उर्दू के एग्जाम में हंड्रेड परसेंट देखने को मिलते हैं, चाहे आप टेंथ क्लास के स्टूडेंट क्यों ना हो, ट्वेल्थ क्लास के स्टूडेंट क्यों ना हो, या फिर आप कोई भी Competitive Exam की तैयारी क्यों ना कर रहे हो, सभी एग्जाम में इस urdu Grammar से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा ही पूछा जाता है, ठीक है। और इसीलिए मैं इस इम्पोर्टेंट समझते हुए इन सभी टॉपिक को आप लोगों को पढ़ा रही हूँ। तो आप लोग हर एक एक टॉपिक को अच्छे तरीके से सुनेंगे और समझेंगे, ठीक है। और एक और बात, टेंथ क्लास वालों के लिए आप लोग ज़रा ध्यान से सुनिए। आप लोगों के urdu Grammar का मैं पूरी तरीके से जितना भी टेंथ क्लास के उर्दू के एग्ज़ाम में urdu Grammar पूछा जाता है, उन सभी urdu Grammar का एक तरह से निचोड़ तैयार करके एक वीडियो बनाऊंगी, जो कि बहुत जल्द अपलोड होगा। और उस urdu Grammar के वीडियो में जितना भी urdu Grammar के टॉपिक हैं जो कि आप लोग के टेंथ क्लास के उर्दू के एग्जाम में पूछे जाते हैं, उन सभी टॉपिक के, उन सभी urdu Grammar के टॉपिक का निचोड़ निकाल कर उसमें डाल दूंगी। इतना इंपॉर्टेंट वीडियो होगा कि अगर आप उसको एक बार देख लेते हैं और सारे टॉपिक पर अगर कमांड कर लेते हैं, सारे टॉपिक को समझ जाते हैं, तो आप लोग टेंथ क्लास के उर्दू के एग्जाम में urdu Grammar का क्वेश्चन एक भी छोड़कर नहीं आएंगे। urdu Grammar के जितने भी क्वेश्चन आप लोग के टेंथ क्लास के उर्दू के एग्जाम में पूछे जाएंगे, उन सभी क्वेश्चन को आप लोग सही सही टिक लगा कर आएंगे, ठीक है। इतना वो इम्पोर्टेंट वीडियो है। तो वो वीडियो मैं जब भी, भी अपलोड करूं, आप लोग उसका इंतज़ार कीजिए। मैं जब भी, भी अपलोड करूंगी, आप सारा काम छोड़कर सबसे पहले उस वीडियो को देखिएगा। एक तरह से वो जो वीडियो है आप लोगों के लिए अमृत है, उसको पी लेने के बाद आप लोग urdu Grammar का कोई भी क्वेश्चन छोड़कर नहीं आएंगे। तो उस वीडियो को आप लोग देखना नहीं भूलिएगा, मैं बहुत जल्द अपलोड करूँगी। तो फिलहाल आप लोग यहाँ पर फोकस कीजिए। देखिए, Fail mazi किसे कहते हैं। Fail mazi यानी कि वैसा फेल, वैसा काम, फेल यानी कि क्रिया, तो वैसा काम जो आप गुजरे हुए ज़माने में कर चुके हैं, ठीक है। पास्ट टाइम में किए हुए काम को हम लोग बोलते हैं Fail mazi, the work that has been done in past time, ठीक है। वैसा काम जो किया जा चुका हो गुजरे हुए ज़माने में, पास्ट टाइम में, उस काम को बोला जाता है Fail mazi. जैसे कि मैं बोली हूँ कि मैं ख़त लिखती थी, मैं पढ़ती थी, मैं पढ़ रही थी, तो इससे क्या मालूम चल रहा है कि जो काम हुआ है वो गुजरे हुए ज़माने में हुआ है। मैं खा चुकी थी उस वक्त, तो इसे मालूम क्या चल रहा है कि मैं खा चुकी थी, यानी कि जो खाने का काम है वो किया जा चुका है, ठीक है। तो इस तरह के काम को बोला जाता है Fail mazi, ठीक है। और Fail mazi की टोटल छः किस्में हैं।
सिक्स टाइप है। पहला है mazi mutlaq, दूसरा है mazi qareeb, तीसरा है mazi baeed, चौथा है mazi istimrari, पांचवा है mazi tamannai या फिर इसको mazi sharti भी बोलते हैं, और छः नंबर में है mazi shakiyah या फिर mazi ehtimali। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग समझ लें mazi mutlaq किसे कहते हैं। Mazi mutlaq वैसा काम जो आप गुजरे हुए ज़माने में कर चुके हों लेकिन आप लोगों को मालूम ना हो कि वो काम जो किया गया है वो कब किया गया है, आज से दो तीन दिन पहले किया गया है या फिर चार पाँच महीना पहले या फिर एक दो साल पहले किया गया है, इसका मालूम ना हो। सिर्फ मालूम इतना रहे कि हाँ गुजरे हुए ज़माने में काम किया जा चुका है। जैसे कि देखिए, अहमद ने ख़त लिखा, तो अहमद ने कब ख़त लिखा ये आप लोगों को मालूम नहीं है कि अभी दो तीन दिन पहले लिखा कि चार पाँच साल पहले लिखा, ये मालूम नहीं ना है। सिर्फ इतना मालूम है कि अहमद ने ख़त लिखा। ठीक है, तो ये क्या हो गया, mazi mutlaq हो गया। ख़त लिखने का काम क्या हो गया, mazi mutlaq। एक और एग्जांपल देखिए, उसने मुझे मारा, तो उसने मुझे मारा, कब मारा, अभी दो तीन दिन पहले मारा कि अभी दो चार घंटे पहले मारा या फिर दो साल दो तीन साल पहले मारा था, ये नहीं मालूम है आप लोगों को। लेकिन इतना मालूम है कि हाँ उसने मारा था गुजरे हुए ज़माने में, पास्ट टाइम में। ठीक है, तो इस तरह के हम लोग फेल को, इस तरह के काम को बोलते हैं हम लोग mazi mutlaq। ठीक है, और क्वेश्चन किस तरह पूछता है, इसी तरह से कोई सेंटेंस दे देगा, जैसे कि उसने मुझे आ, देखा, ठीक है, और बोल देगा कि बताइए कौन सा फेल है, और उसमें ऑप्शन दे देगा mazi qareeb, mazi baeed, mazi mutlaq और mazi istimrari। ठीक है, तो उसने मुझे देखा, तो ये कौन सा फेल है, इससे मालूम क्या चल रहा है, उसने मुझे देखा, तो कब देखा आप लोगों को समय ना मालूम नहीं है कि दो घंटा पहले देखा कि दो चार दिन पहले देखा। ठीक है, सिर्फ आप लोगों को मालूम है कि उसने मुझे देखा, तो ये कौन सा फेल हो जाएगा, mazi mutlaq। ठीक है, तो इस तरह के अगर क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में पूछा जाता है तो आप सही सही टिक लगा कर आइएगा। ठीक है, आगे बढ़िए, दूसरा देखिए mazi qareeb किसे कहते हैं। देखिए, वैसा काम जो गुजरे हुए ज़माने में हो चुका हो लेकिन हाल ही में वो काम हुआ हो, गुजरे हुए ज़माने में वो काम कर किया जा चुका हो लेकिन हाल ही में, मतलब दो तीन घंटा पहले या फिर दो चार दिन पहले हाल ही में किया गया हो काम, उस तरह के काम को बोलते हैं हम लोग mazi qareeb। जैसे कि बारिश हो चुकी है, इसे मालूम चल रहा है कि बारिश हो रही थी, अब बारिश हो चुकी है। ठीक है, बारिश हो चुकी है मतलब कुछ ही देर पहले, तो इससे मालूम क्या चल रहा है कि आप ये जो काम हुआ है वो कुछ देर पहले हुआ है, या फिर वह इम्तहान दे दी, वह इम्तहान दिया है, तो वह इम्तहान दिया, इससे मालूम ये चल रहा है कि ये जो काम हुआ है वो कुछ देर पहले ही हुआ है। तो इस तरह के काम को जो कि कुछ देर पहले करीब में होता है, उस तरह के काम को बोलते हैं mazi qareeb, यानी कि वो काम करीब में, यानी कि थोड़ी देर पहले हुआ हो। ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों का। आगे बढ़िए, तीसरा है mazi baeed। Mazi baeed किसे कहते हैं, वैसा काम जो किया जा चुका हो लेकिन बहुत उसका मतलब वो काम किए हुए बहुत देर हो गया हो, बहुत साल हो गया हो, महीना हो गया हो, उस तरह के काम को बोलते हैं mazi baeed। जैसे कि डॉक्टर जा चुका था, जब मैं गई इलाज करवाने के लिए तो वहाँ पर जो डॉक्टर था वो जा चुका था, कब का जा चुका था, तो इससे मालूम क्या चल रहा है कि डॉक्टर कब का जा चुका था। आगे देखिए, मेरे जाने से पहले अहमद वहाँ आ चुका था। जब मैं वहाँ गई तो अहमद जो है पहले से ही आ चुका था, यानी कि इससे मालूम क्या चल रहा है, जो काम हुआ है वो बहुत पहले हो गया है। उसने मुझे डांटा था, इससे मालूम क्या चल रहा है कि ये काम जो हुआ है बहुत पहले हो चुका है। तो उस तरह का काम जो कि गुज़रे हुए ज़माने में हो लेकिन बहुत पहले हो चुका हो, उस तरह के काम को बोलते हैं माजी बईद, यानी कि बईद में हुआ हो, बहुत देर पहले हो चुका हो वो काम। ठीक है, आगे बढ़िए, माजी इस्तिमरारी। माजी इस्तिमरारी किसे कहते हैं? वो काम जो गुज़रे हुए ज़माने में हो चुका हो लेकिन जब वो गुज़रे हुए ज़माने में हुआ हो तो वो काम को बार बार किया गया हो या फिर वो काम लगातार चल रहा हो। फिर से समझिए, माजी इस्तिमरारी उस काम को कहते हैं जो पास्ट टाइम में किया जा चुका हो, गुजरे हुए ज़माने में किया जा चुका हो, लेकिन उसे मालूम ये चलता हो कि वो गुजरे हुए ज़माने में जो काम किया गया है वो बार बार किया जाता था या फिर वो काम जो है गुजरे हुए ज़माने में हो रहा था। ठीक है, तो उस तरह के काम को माजी इस्तिमरारी कहते हैं। एग्जाम्पल लेकर समझिए, वह आता था, इससे मालूम ये चल रहा है कि वो गुजरे हुए ज़माने में जो है ना हर रोज़ आता था, वो काम लगातार चल रहा था। ठीक है, तो उस तरह का काम जो गुजरे हुए ज़माने में हुआ हो लेकिन गुजरे हुए ज़माने में वो काम लगातार हो रहा हो, तो उस तरह के काम को माजी इस्तिमरारी कहते हैं। बच्चे खेल रहे थे, ये काम क्या है, चल रहा चल रहा था गुजरे हुए ज़माने में। जो काम हुआ है खेलने का काम गुजरे हुए ज़माने में लगातार हुआ है। बच्चे खेल रहे थे यानी कि लगातार खेल रहे थे, काम कर रहे थे गुजरे हुए ज़माने में। जैसे कि तुम पढ़ रहे थे, यानी कि गुजरे हुए ज़माने में जो पढ़ने का काम कर रहे थे वो लगातार कर रहे थे, पढ़ रहे थे। तो इस तरह के वर्ड को, इस तरह के काम को क्या बोल देंगे, माजी इस्तिमरारी कहेंगे। आगे बढ़िए, माजी तमन्नाई या फिर इसको माजी शर्ती भी कहते हैं। अब ज़रा इसको समझिए, माजी तमन्नाई या फिर माजी शर्ती उसे कहते हैं, उस काम को कहते हैं जिस काम में आप लोग को ख्वाहिश दिखे, तमन्ना दिखाई दे या फिर शर्त लगा हुआ दिखाई दे। एग्जाम्पल देकर समझिए, अगर तुम मेहनत करते तो पास हो जाते। इससे आप लोगों को ख्वाहिश, एक तमन्ना दिखाई दे रहा है कि अगर तुम मेहनत करते ना तो तुम पास हो जाते। यहाँ पर शर्त भी लगाया जा रहा है कि अगर तुम मेहनत करते, और आप लोगों को ख्वाहिश भी दिखाई जा रहा है, तमन्ना भी दिखाई दे रही दिखाई दे रहा है कि अगर तुम मेहनत करते तो तुम पास हो जाते। देखिए, काश में काश मैं अमीर होती, तो काश मैं अमीर होती, तो ये मतलब ख्वाहिश की जा रही है, सपना देखा जा रहा है कि काश मैं अमीर होती, ये मेरी तमन्ना है कि काश मैं अमीर होती। तो इस तरह के लफ्ज़ को, इस तरह की क्रिया को, काम को बोलते हैं हम लोग माजी तमन्नाई, ठीक है, या फिर माजी शर्ती, जिसमें आप लोग जिस तरह के काम में आप लोगों को शर्त दिखाई दे या फिर ख्वाहिश दिखाई दे, तमन्ना दिखाई दे, ठीक है, कि मैं ये काम मतलब काश मैं अपने Matric के एग्ज़ाम में फ़र्स्ट आ जाती, काश मैं अपने Matric के एग्ज़ाम में टॉप आ जाती, अपना मतलब स्टेट टॉप कर जाती। तो इस तरह की ख्वाहिश जिस लफ्ज़ में या फिर जिस सेंटेंस में आप लोगों को दिखाई दे उसको बोलेंगे माजी तमन्नाई, ठीक है।
अब लास्ट देखिए छः नंबर है mazi shakiyah या फिर इसको माजी एहतमाली भी कहते हैं। वह फ़ेल यानी कि वैसा काम जो गुजरे हुए ज़माने में किया जा चुका हो, वह काम जो गुजरे हुए ज़माने में मुकम्मल हो चुका हो लेकिन उसमें भी आप लोगों को शक हो कि वो काम हुआ है कि नहीं हुआ है, तो उस तरह के काम को, उस तरह के फ़ेल को हम लोग mazi shakiyah फिर माजी एहतमाली कहते हैं। एग्जाम्पल लेकर समझिए, लड़के मैच जीत चुके होंगे, इसमें आप लोगों को शक दिखाई दे रहा है कि पता नहीं वो लड़के मैच जीते हैं कि नहीं, और इसीलिए आप लोग इस तरह बोलते हैं कि लड़के मैच जीत चुके होंगे, मैच जीत चुके होंगे, इसमें शक है आप लोगों को। अब ये भी हो सकता है कि लड़के मैच ना जीते हों, ठीक है। आगे बढ़िए, दूसरा एग्जाम्पल लीजिए, वह सच बोली होगी, मतलब इसे मालूम ये चल रहा है वो बोली तो है, बोली तो है, वो काम की है, लेकिन अब पता नहीं वो सच बोली है कि नहीं, शक दिखाई दे आप लोगों को, तो वह सच बोली होगी, इससे आप लोगों को क्या दिखाई दे रहा है, शक पैदा हो रहा है कि पता नहीं वो सच बोली होगी कि नहीं। तो इस तरह के काम को, इस तरह के फेल को mazi shakiyah कहते हैं। देखिए वह आया होगा, इससे मालूम चल रहा है कि वह आया होगा, शक पैदा हो रहा है, तो इस तरह के जिसमें शक दिखाई दे उसको बोलते हैं mazi shakiyah या फिर माजी एहतमाली। तो इस तरह के कोई भी सेंटेंस देकर आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछ देता है कि बताइए कौन सा फेल है, और ऑप्शन में दे देगा कोई भी ऑप्शन, और उसमें से जो भी आप लोगों को राइट ऑप्शन दिखाई दे उसको आप लोगों को सही टिक कर कराना है, ठीक है। तो I think मैं जितना भी समझाई आप लोग को समझ में आया होगा। अगर इससे रिलेटेड क्वेश्चन आप लोग के एग्जाम में पूछता है तो आप लोग उसको छोड़ कर नहीं आइएगा, सही सही टिक लगा कर आइएगा, ठीक है। तो चलिए मैं जो कुछ भी आप लोगों को समझाई वो समझ में आया और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर तो बनता है, वीडियोज़ को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने पड़ोसियों के पास, अपने दोस्तों के पास। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।